हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AmritCoachingcentre में आप सभी का स्वागत है। हर रोज की तरह आज भी एक नए लेसन के साथ, एक नए टॉपिक के साथ और एक नई जानकारी के साथ आए हैं। और आज का हमारा टॉपिक है The Works of God, देवताओं के कार्य। Class 6 english lesson 6 है और यह एक poem है जो भगवान के बारे में है कि भगवान ने क्या-क्या बनाए हैं, किन-किन चीज़ों का उन्होंने बनाया है और कैसे किस प्रकार से बनाए हैं। तो यहाँ पे देवताओं के कारनामे के बारे में हम लोग इस poem में सीखेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे, वो भी सरल हिंदी अनुवाद के साथ। तो अपने दोस्तों तक शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पे बताया गया ऑल थिंग्स यानी सभी चीज़ें, ब्राइट उज्जवल कहिए या चमकीले, एंड ब्यूटीफुल सुंदर। तो all things bright and beautiful, सभी चीज़ें उज्जवल और सुंदर। ऑल क्रिएचर्स तो सभी जीव, क्रिएचर्स का मतलब होता है छोटे बड़े जीव जंतु में सभी लोग आते हैं। ग्रेट एंड स्मॉल बड़े और छोटे, ग्रेट का मतलब महान भी होता है, बड़ा भी होता है। तो all creatures great and small सभी जीव बड़े और छोटे। तो ये किसने बनाया? भगवान ने, देवताओं ने बनाया है। ऑल थिंग्स, थिंग्स मतलब वस्तुएं होती है, चीज़ें भी होती है, तो सभी चीज़ें वाइज, वाइज यानी बुद्धिमान, एंड वंडरफुल और अद्भुत। तो all things wise and wonderful सभी चीज़ें बुद्धिमान और अद्भुत। द गुड गॉड अच्छे भगवान ने, मेड द देम ऑल उन सभी को बनाया है। मेड मतलब होता है बनाना, देम ऑल सभी को, तो किसने बनाया? अच्छे भगवान ने। गुड मतलब अच्छा, गॉड भगवान। तो the good God they made all, अच्छे भगवान ने उन सभी को बनाया है। ईच लिटिल फ्लावर हर छोटा फूल, दैट ओपन्स जो खिलता है। तो each little flower that opens हर छोटा फूल जो खिलता है। ईच लिटिल बर्ड सभी छोटा छोटा पक्षी, दैट सिंग्स जो गाता है। तो each little bird that sings तो हर छोटा पक्षी जो गाता है। तो इस प्रकार से किसने बनाया है? भगवान ने। All things bright and beautiful, all creatures great and small, सभी चीजें सुंदर यानी उज्जवल और सुंदर, सभी जीव बड़े और छोटे। All things wise and wonderful सभी चीजें बुद्धिमान और अद्भुत। The good God made them all अच्छे भगवान ने उन्हें उन सभी को बनाया है। Each little flower that opens हर छोटा फूल जो खिलता है। Each little birds that sing हर छोटा पक्षी जो गाता है। तो इस प्रकार से ये देवताओं ने बनाया है।
He made their glowing colours, तो उसने उनके सभी चमकीले रंग बनाए। जो चीज़ें भी बनाए हैं, जो वस्तुएं बनाए हैं भगवान ने, उनके चमकीले रंग भी बनाए हैं। तो ही मेड, उन्होंने बनाया, देयर उनके, ग्लोइंग, ग्लोइंग का मतलब होता है चमकना या चमकने वाला, कलर्स यानी रंग। तो he made their glowing colours, उन्होंने उनके चमकीले रंग बनाए। He made their tiny wings, तो उन्होंने उनके, देयर मतलब उनके, टाइनी विंग्स छोटे पंख, टाइनी मतलब छोटा, विंग्स मतलब पंख, तो उन्होंने उ-, उनके छोटे पंख बनाए। The purple headed mountain, purple का मतलब होता है बैगनी, और हेडेड सिर वाला, माउंटेन पहाड़ यानी बैगनी सिर वाला पहाड़ किसने बनाया? भगवान ने। द रिवर, रिवर का मतलब होता है नदी, रनिंग बाय तो बहती नदी, द रिवर रनिंग बाय तो बहती नदी किसने बनाया? भगवान ने। द मॉर्निंग यानी सुबह, एंड और, द सनसेट सूर्यास्त, that brighten up the sky जो आकाश को रोशन करते हैं। तो the morning and the sunset that brighten up the sky, सुबह और सूर्यास्त जो आकाश को रोशन करते हैं। The tall tree in the green wood, green wood का मतलब होता है हरे जंगल, टॉल मतलब होता है लंबे, ट्री यानी पेड़, तो हरे जंगल में ऊंचे पेड़। द प्लीजेंट समर सन, गर्मियों की सुहावनी धूप, समर का मतलब गर्मी, प्लीजेंट यानी सुहावना होता है, और सन धूप। The tall trees in the green wood, हरे जंगल में ऊंचे पेड़, द प्लीजेंट समर सन, गर्मियों की सुहावनी धूप किसने बनाया? देवताओं ने बनाया। The ripe fruits them the garden यानी in the garden, the ripe fruits in the garden, बगीचे में पके फल, राइप का मतलब होता है पका हुआ, फ्रूट्स यानी फल। ही मेड देम एवरीवन, उन्होंने सबको बनाया, भगवान ने सब चीज को बनाया। He gave us eyes to see them, उन्होंने हमें उन्हें देखने के लिए आंखें दी। And lips that we might tell, और होठ दिए ताकि हम कह सके या बात कर सके या बता सके। How great is God almighty, सर्वशक्तिमान ईश्वर कितना महान है। ऑलमाइटी का मतलब होता है सर्वशक्तिमान।
Who has made all things well, जिसने सभी चीज़ों को अच्छा बनाया। तो इस प्रकार से भगवान ने सारी चीज़ें बनाए हैं और एक दूसरे एक दूसरे से जुड़ने के लिए उसी प्रकार से सभी को बनाया है। आँख दिए हैं तो लिप दिए यानी होठ दिए हैं बताने के लिए, बोलने के लिए, आँख दिए हैं देखने के लिए, कान दिए हैं सुनने के लिए। और उसी प्रकार से जो हरे भरे फल, पहाड़, पेड़ पौधे, जीव जंतु, तो सभी का निर्माण किसने किया है? भगवान ने, उस महान भगवान ने। तो ही कह रहे हैं सर्वशक्तिमान ईश्वर कितना महान है, भगवान कितने महान हैं, जिन्होंने सभी चीज़ों को अच्छा बनाया यानी अच्छा बनाया है। तो इस प्रकार से इस poem को आप बारी बारी से दोहराएंगे तो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए लेसन के साथ और एक नई जानकारी के साथ।